मौसम का मिजाज बदलने लगा है धीरे धीरे थंड दस्तक दे रही है इसे के साथ देश की राजधानी दिल्ली में वायू गुर्वत्ता भी तेजी से खराप हो रही है दिल्ली के कई इलाकों में एक्यूआई कंभीर स्थर पर पहुँच गया है जो की स्वास्त के लिए जैसी कई समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है मौसम में बदलाव आया ठंड बढ़ी है और दिवाली से पहले ऐसा लग रहा है कि थोड़ा पॉलुशन भी इंक्रीज हुआ है तो इस पर सरकार को कुछ करना चाहिए और डेली मौर्निंग वाक के लिए आते हैं तो यहां पर पॉलुशन तो बढ़ा ही है इस पर ठंड भी बढ़ी है और ऐसा भी दीख रहा है कि आज का लोग भी सेहत के लिए बहुत कॉंशियस हो गये हैं तो काफी लोग आ रहे हैं बढ़ते पॉवुशन से सिहत पर उस पर क्या असर पड़ेग़ विप्रीत असर वह मेरे हमारी थुड़ी छिनता रहे हैं घ्रियत फर्टिंग मेंजी प्रावलम अकोर्डिंग टू पहले के मुकाबले अभी जादे हो रहा है और दिवाली से पहले आसा हो रहा तो दिवाली के बाद और भी हो सकता है तो उसको कंट्रोल करना चाहिए हमें थोगा क्या unasa के दो या तीन वी जूटा जो जितना थोड़ा सव पॢलीशन जो बढ़र है एंड उसका हमें फील कांशा होता है कि एक कही के नदिया को ब्रीधिंग में प्लस आपको जो है अई में बरनींग हो रहा है कई नगी हर एक राइडर से आप कोई भी जो मोनिम आ रहे हैं तो उनको लगेगा एंड जैसे वह टाइम थोड़ा और आगे जाता है कि मलब आप 5 o'clock के बाद जैसे शिक्स o'clock 7 o'clock हो थोड़ा सा वह आपको बर्निंग जादे हो जाएगा जो आपका इंटरन और जितना वी जहां पर गिन्री वाला पार्ट है वहां पर थोड़ा सा अगर वक करेंगे तो वहां पर थोड़ा बैटर हैंगा हैंड आपके सहीड के लिए ना सब्सक्राइब लोग जो है अपना थोड़ा हैल्थ कैसे में ध्यान रगाएं तिल टाइम जब तक कि यह हमारा जो है एकोई लेवल और जो पीम लेवल है यह काफी हायर है उस टाइम पर थोड़ा कोशिएश रखने के लिए इस पेसली जिनको ब्रीधिंग का प्रॉलम है थंडी का मौसम शुरुआत हुई है अभी और हल्का फुलका कोहरा भी है पर लोग यह भी समझें कि साथ साथ पॉल्यूशन भी बढ़ रहा है एक्योई लेवल अल्रेड़ी 398 के पार हो चुका है तो हमें अपनी जो आउट्डोर एक्टिविटी से उस पर भी थोड़ा सा जो है कंट्रोल करना चाहिए जैसे आप अगर अपनी इंटेंसिटी है उसको कम करें और प्रदूशन के लिए जो है आपको मास्क वगरे लगा के जरूर रखना चाहिए जैसे जैसे प्रदूशन बढ़ेगा हम लोग भी मास्क वगरे पहन के ही अपना मॉर्निंग वॉक औ और रनीं करेंगे